एक अप्रैल 2023 से अगर आप 2000 से ऊपर की ट्रांजैक्शन करते हो, चाहे वो UPI से हो, Paytm से हो, Google Pay से हो या फिर PhonePe से हो, तो आपको चार्ज भरना पड़ेगा जो कि 1.1% है। ऐसा आपने काफी सारी मीडिया के अंदर देखा होगा, बट गाइस ये रियलिटी नहीं है, रियलिटी कुछ और है। NPCI ने इसको बिल्कुल क्लियर कर दिया है। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं क्या UPI फ्री है या फिर आपको इसको चार्ज भरने पड़ेंगे, NPCI ने क्या बोला है, कितना चार्ज भरना पड़ेगा और किसको भरना पड़ेगा, Paytm यूज करने के लिए या फिर Google Pay PhonePe यूज करने के लिए क्या आपको पैसे भरने पड़ेंगे। इस वीडियो के अंदर आपको आपके सारे सवाल के जवाब देखने को मिल जाएंगे। Let's start. First, क्या UPI या फिर Paytm Google Pay अब ये फ्री है या फिर नहीं है? तो गाइस NPCI ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है, UPI अगर आप करते हो तो वो पहले भी फ्री थी और वो अभी भी फ्री है, चाहे वो 2000 से ज्यादा की करो या फिर कम की करो। तो NPCI ने इसको बिल्कुल ही क्लियर कर दिया है, आपको कोई भी चार्ज नहीं भरना पड़ेगा। अगर आप UPI टू UPI करते हो या फिर बैंक टू बैंक करते हो तो ये बिल्कुल फ्री रहने वाला है। साथ ही में जो Paytm है और इसी तरह के कुछ और वॉलेट देखने को मिलते हैं, इन्होंने भी कंफर्म कर दिया है ये बिल्कुल फ्री रहने वाले हैं नॉर्मल कस्टमर के लिए। अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो, कोई मर्चेंट नहीं हो, तो आपको कुछ भी चार्ज नहीं भरना पड़ेगा। बट अगर आप एक मर्चेंट हो तो आपके 1.1% लगने वाले हैं। बट 1.1% ये फिक्स नहीं है, ये सभी ट्रांजैक्शन के लिए अलग चार्ज भरना पड़ेगा। मैंने यहाँ पर NPCI के ऑफिशियल चार्ज लगा दिए हैं जो सभी के लिए अलग है। ये सिर्फ मर्चेंट को भरने हैं, जो नॉर्मल यूजर है उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं भरने वाला है। जो पहले भी फ्री थे वो अभी भी फ्री है, सिर्फ ये मर्चेंट को पे करने हैं, आपको कुछ भी नहीं पे करना है। साथ ही में UPI टू UPI तो मर्चेंट को भी नहीं भरना है, ये सिर्फ पीपीआई के ऊपर लगने वाला है, जैसे कि जो वॉलेट हो गया या फिर क्रेडिट कार्ड हो गया, ये सिर्फ उसी के ऊपर ही लगने वाला है, वो भी सिर्फ मर्चेंट को, नॉर्मल यूजर के ऊपर कोई टैक्स नहीं लगने वाला। साथ ही में एक और अपडेट यहां पर आपको देखने को मिलेगा। अब जो आपके वॉलेट है जैसे कि Paytm है, अब यहां पर आप UPI की ट्रांजैक्शन भी कर पाओगे। जैसे कि पहले आप अपने Paytm का जो अमाउंट होता था उससे UPI की ट्रांजैक्शन को पे नहीं कर सकते थे, बट अब आप ऐसा कर पाओगे। इसी वजह से यहां पर आपको चार्ज भी भरने पड़ेंगे, बट ये चार्ज अब आपको नहीं भरने हैं, बल्कि ये आपकी जगह मर्चेंट को भरने पड़ेंगे, यानी कि आपके लिए बिल्कुल फ्री रहने वाला है। तो काफी सारे लोग ऐसी ही फेक न्यूज डाल रहे हैं। NPCI ने जो 1.1% के चार्ज लगाए हैं ये सिर्फ वॉलेट एंड क्रेडिट कार्ड के ऊपर लगाए हैं, जो कि पीपीआई का इस्तेमाल करते हैं। इससे जो Paytm है, Google Pay है, PhonePe है, इनको फायदा भी होने वाला है। साथ ही में मर्चेंट को थोड़ा एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। बट काफी सारे लोग ये बोल रहे हैं कहीं मर्चेंट आपके ऊपर तो चार्ज नहीं लगा रहेगा, तो गाइस ऐसा नहीं होने वाला है। Paytm ने बोल दिया है कि वो बिल्कुल फ्री रहने वाला है नॉर्मल कस्टमर के लिए, तो आपको पैसे नहीं भरने पड़ेंगे, आपके लिए बिल्कुल फ्री रहने वाला है। आप चाहे तो किसी भी तरह की ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, चाहे वो 2000 के हो चाहे वो कोई भी हो। सो कमेंट करके आप इसके बारे में कुछ भी पूछ सकते हैं। Thanks for watching.